हिंदू की और इंडियन एक्ष्पेस की न्यूज अनालसिस चलिए शुरू करते हैं तो आज की जब हम न्यूज पेपर्स की बात करें दा हिंदू की और इंडियन एक्ष्पेस की तो आज हम लोगा कौन कौन सा चीज आया है कौन कौन से न्यूज आइटम्स आया है कौन कौन के बीच में tensions का, तो there is a place called Sir Creek, Sir Creek में क्या है, इंडिया और पाकिस्तान का dispute चलना है, तो इंडिया और पाकिस्तान का dispute है, Sir Creek को लेके, तो यह मैं आपको समझाओंगा, जनरली आप लोग को सर क्रीक के बारे में नहीं होता है, जनरली आप लोग को लगता है कि इंडिया से पाकिस्तान के जो संबंध है, वो कश्मीर के मुद्दे पे खराब है, कश्मीर के लिए हमारी प्राब्लम है, बागी सब कुस सही है, लेकिन ऐसा नहीं है, एक और लाइन है, एक और पॉइंट है, सर क्रीक, जहां पे इंडिया और पाकिस्तान का डिस्प्यूट है, तो यह मैं आपको समझाऊंगा, तीसरी न्यूज जो है भाई, यह तो एक तरिके यह था, प्रभाकरन, आप लोग फ़र ना, लिटी का चीफ प्रभाकरन, जिसकी डेथ हो करें थी यह, राओन 2009, इन्होंने बोला कि प्रभाकरन की भी डेथ नहीं हुई है, वो भी जिंदा है, इन्होंने ऐसा बोला है तो हम discuss करेंगे इस पूरी news के बारे में यह बहुत important news है बार लिए अगली news आ रही है मौरिशस से तो मौरिशस के जो मंत्री है मौरिशस के एक minister है उन्होंने इंडिया का जो support है उसकी बहुत ताराइफ की है इन्होंने का है शागोस वाले मुद्दे पर जो किस चीज को लेके मौरेश्यस को इंडिया सपोर्ट कर रहा है और एक सीन हो गया है यह पहली और 5 में न्यूसरी रिपीट हो गई है यहांपर कोई नहीं यहांपर वीज़ाब संथीग एलस यहांपर वीज़ाब संथीग एलस हुआ है तो आप लोग ने फास्ट पेस्ट न्यूस देखी होगी हाला कि यह न्यूस में पहले भी डिलिमिटेशन वाला मुद्धा में पहले करा चुका हूं आप लोग को इसलिए मैंने यह चीज उठाई नहीं थी आज इसी लिए चीज में उठाई थी लेकिन सिंस अब हमा अगर आप लोग को नहीं द्यान हैं तो कोई दिक्कत नहीं हम आपको उसका बैक अप करा देंगे आज यह जो क्लाइट का जो एक्जाम होता है क्लाइट के इसु पर यह मुद्दा उठा था अब क्लाइट के पर इस्प्रीम कोड का एक रिस्पॉंस आया है आप सब को बता इस केस के बारे में सौम्या संजय वर्सिस अनिलुत रिपुरा की केस में एक नए अपडेट आया है इंपॉर्टन चीज है अधिकतर चीजे इस से घंबंदित आप लोगो पता होंगी आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि पेटिशनर्स अपना क्या अर्ग्यूमेंट दिया है जिन्होंने केस किया है और अनिलुत रिपुरा ने अपना क्या रिस्पॉंस दिया है इन्होंने क्या बोला है साधी साथ हम बात करेंगे यह इशू पर जो क्विज होगी कॉंस्टिूशन की कुछ मुद्ध भी क्विज करेंगे इस पर आप लोगों को मैंने यहां पर पढ़ाई थी डॉक्ट्रीन आप लोगको अगर याद हो डॉक्ट्रीन ओफ लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन इ पहले शुरू करते हैं आज के यह वाले इशूस सबसे पहला इशू क्या है दिस इस यूर वुल्फ प्राइज दिस यूर वुल्फ प्राइज वाट इस वुल्फ प्राइज तो 2023 का वुल्फ प्राइज अनौन्स कर दिया गया है 2023 का वुल्फ प्राइज अनौन्स कर दिया कि कि कित को दिया दा था दहिंगे किसको दिया जाता है कि सकतीर में थे सतीकर तो अच्छा आप लोगों ने क्या नोबैल अवेयर को के नाम प्राइस का आप लोग आ सुनना हो गए बहुती फेमस नोबैल अवोर्ट होते हैं बहुती और हमके हमे पिले साल के अमें avp आप तो यहां पे जो Nobel Awards है यह दुनिया में बहुती ज्यादा रिस्पेक्ट होती है इन अवार्ट की especially जोब हम बात करें for peace, for science, for literature इन सब के लिए Nobel Awards बहुती famous awards है तो Nobel Awards तो बहुती famous है आप बोल सकते हो these are the most famous awards these are the most famous awards when it comes to science or literature or peace इसी सब चीजों के लिए है तो है economic से लिए आता है science में तीन category है physics, chemistry and physiology वैसे ही जैसे कि Nobel Awards दियाते है तो Nobel Awards कौन देता है यह तो Sweden की तरफ से दिया आता है यह तो Sweden की तरफ से है उसी तरीके से जो wolf prize है wolf prize भी बहुती famous prize है और यह कौन देता है यह देता है इस्राइल क्लियर हो गया जो wolf prize है wolf prize कौन देता है wolf prize देता है आप लोग का इस्राइल क्लियर हो गया is this clear now अच्छा तो सबसे पहले important चीज क्या आपको जाननी है कि जो यह wolf prize है the wolf prize that we are talking about wolf prizes given by इस्राइल ठीक कंपारिजन कर दूं क्या है यहां पर आप लोगों के लिए मैं यहां पर नोबेल लिखके यहां पर वुल्फ प्राइज लिखके इन दोनों और एक country है जो नोबेल फॉर पीस का अवार्ड देती है वाकी सारे की सारे अवार्ड को हो देता है सुडेल तो पांच अवार्ड सुडेल देता है और एक अवार्ड नॉर्वे देता है तोटल किते अवार्ड हो गये? छे अवार्ड शे अवार्ड आप लोगो पता है कौन कौन सी काटिगरी में है फिर आप लोगो पता है literature है फिर आप लोग का physics है physics है chemistry है physiology है physiology methodology मतलब medicine या biology and last is your economics last is your economics अच्छा इस्राइल जो अवार्ड देता है ये टोटल कितने अवार्ड देता है ये भी देता है टोटल 5 अवार्ड ये छे नहीं बलकि टोटल 5 अवार्ड देता है clear तो ये जो 5 अवार्ड की हम बात कर रहे हैं तो किस-किस शेत्र में चीजों में मिलते हैं वार्ड आप लोग यहां पर देखिए दिहां से एक में टुकना एक आपने क्या देख लिया mathematics mathematics फिर देख लिया medicine फिर देख लिया arts फिर देख लिया agriculture और फिर chemistry ठीक तो यहां पर physics का वार्ड नहीं है ध्यान रखिएगा यहां पर physics का वार्ड नहीं है यहां पर literature का वार्ड नहीं है यहां पर economics का वार्ड नहीं है यहां पीस का वार्ड नहीं है यहां पर एक अलगी लीड चल गई है देखिएगा यहां पर वार्ट के किसे किसके हैं एक में टुकना दरा यहां पर अवार्ट है आर्ट के अग्रिकुल्चर के माथिमाटिक्स के फिजियॉलजी का फिजियॉलजी नहीं सॉरी के फिजिक्स का आफिक्स नहीं है यहां पर इसे हैं केमिस्ट्री का और मेडिसिन का क्लियर तो दो A से हो गए Art और Agriculture, दो Maths दो M से हो गए Maths और Medicine और एक हो गए Chemistry, यह Awards है क्लियर हो गया, तो Wolf Price कौन कौन सी काडिगरी में दिया आता है, क्लियर हो गया क्लियर हो गया अच्छा, एक शीज़ और देखो होता क्या है, इस साल this year Physics के लिए Award नहीं मिला है, इस साल Physics के लिए Award नहीं मिला है लिकिन इन General Physics के लिए Award मिलता है, तो इन General Total Six Awards होता है, लेकिन इस साल 2023 के साल में Wolf Prize of 2023 यहाँ पर Physics Award नहीं दिया गया है यह बात आप लोगो क्लियर हो जाए यह जब मैं बोलता हूँ 5 Awards तो 5 Awards इस साल के है वैसे Physics Award भी मिलता है इस साल के लिए यह Physics Award नहीं दिया गया है क्लियर हो गया जब हम बात करते हैं Wolf Prize की तो Wolf Prize वर founded by यह किसने फाउंड किया था यह फाउंड किया था एक बंदा था इसका नाम था क्या रिकार्डो रिकार्डो वुल्फ यह क्यूबा का ambassador था he was a Cuban ambassador he was a Cuban ambassador to इसरेल इसरेल में यह क्यूबा का ambassador था और एक साइंटिस्ट भी था तो इसी के नाम पे यह award शुरू किया गया है this is called the Wolf Prize clear हो गया clear हो गया पहली बार कब award किया गया था पहली बार award किया गया था in the year 1978 clear is this clear और देता कौन है इस award को यह देता है Wolf Foundation Wolf Foundation Wolf Foundation Wolf Foundation का award Wolf Prize और वुल्फ प्राइज जो है यह कौन किसके नाम पे आया Ricardo Wolf जो कि क्यूबा का एक ambassador था इस्राइल के लिए और उसमें इसको establish किया था 1978 में देखो जो यह वाला पार्ट है इस वाले पार्ट को आप ignore भी कर सकते हो इस वाले पार्ट को आप ignore भी कर सकते हो अगर आपको ज्यादा इसमें confusion हो रहा है तो उसको आप छोड़ दीजे क्लिया क्लियर हो गया बोली भाई क्यूबा एक कंट्री है लिव दैट पार्ट पलग अगर क्यूबा का अबैसे अगरा वाला पार्ट नीग समझें आ रहा तो उसको सक्रिप कर सकती हो चोड़ दो से क्लिए लव ये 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 सुज्मा येस इस अवार्ड वॉस इस्टाब्लिछ दिन 1978 इस अवार्ड वस्टाब्लिछ इन अगिंसर्टी एड क्लिया क्लियर हो गया कि बोलो भाई कि आज आप लोग इतने एक्साइटमेंट काल चला गया वैसे तो आप लोग बहुत एक्साइटेंट रहते हैं ठाक हो गया है क्या एक्दम से ओके आगे चले अगला टॉपिक अच्छा एक चीज और एक चीज और दुखी है ऐसा क्या हो गया भाई द्यान दे रहे हो कहां द्यान दे रहे हो भाई शिवांग क्लास पे बहुत इच्छी बात है फिर तो ओके ओके आप लोग को यह आवार्ड्स जो मिले हुए ना इनके सबके नाम याद करना उतना इंपॉर्ण नहीं है क्योंकि बहुत सारे लोग है आप देख रहे हो इतने सारे लोग है तो इनके आपको अवार्ड्स जो अवार्ड मिले हैं जो अवाड़ीज है इनके नाम उतने याद करने बहुत जरूरी नहीं है मैं कहूंगा ठीक है इस्टिल इफ यू वांट लॉर्ण यू यू कैं बट ऐसा टोल यू सिस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अगला जो टॉपिक है इंडिया पाकिस्तान डिस्ट्ट्ट ओवर सर क्रीक इंडिया पाकिस्तान डिस्ट्ट्ट ओवर सर क्रीक नो इंडियन को नहीं मिला है यह जो वुल्फ प्राइज है वुल्फ प्राइज में कोई इंडियन नहीं है ठीक अगला है इंडिया पाकिस्त अब इंडिया क्या कर रहा है ना यह इंडिया है यह छोटू है पाकिस्तान तो इस जगह पे यह है इंडियन स्टेट आफ गुजरात और यह है पाकिस्तानी स्टेट आफ सिंद्ध यह है सिंद्ध पाकिस्तान का और ये है गुजरात इंडिया का तो इंडिया में जो गुजरात का और पाकिस्तान में सिंद का जहां बॉर्डर लगता है यहां पे न अलग-अलग पानी की नहरे ऐसे चलती रहती है पानी की अलग-अलग आपको पता होगा ऊपर से यहां से इंडस रिवर यहां से होते हुए आके यहां पे गिरती है पता है आप लोग को तो यहां पे ना पानी के अलग-अलग चानल्स है अब पानी के अलग-अलग जो चानल्स है इस साइड इंडिया है इस साइड पाकिस्त तो यह पानी के चानल में ही कन्फूजन है पाकिस्तान कहता है जो यह वाला चैनल है वो यह बॉर्डर है यह बॉर्डर है तो इधर का सारा इलाका हमारा है इंडिया कहता है बेटा पागल हो गया, ये बॉर्डर है, ये जो पानी का चैनल है, ये बॉर्डर है, तो इधर का सारा हमारा है, तुम चलो साइड हो जाओ, ये जो है, इसको हम बोलते हैं, बन गंगा, क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं, बन गंगा, इसी का नाम है, सर क्रीक, ये जो water body है, जो की multiple channels multiple channels वाली waterbody जो की इंडिया और पाकिस्तान की बीच में disputed है पाकिस्तान का sindh state India का गुजराग state इंडिया का गुजराग state पाकिस्तान का सिंथ state इन दोनों की बीच में इसी बॉर्डर को मैंने magnify किया है यहाँ पे धेर सारी एसी water bodies हैं जो बहती रहती हैं अब इसमें कौन सी water body water बनाए गी इसमें problem होती है तो पाकिस्तान कहता है कि जो सबसे इधर वाली है वो है ताकि ये पूरा इलागा पाकिस्तान में आ जाए आप लॉजिक समझ रहे हैं कंट्री क्यों ऐसा कह रही है एक कंट्री ये है एक कंट्री ये है मालों इनके 20 में water body जो है ये water बना रही है ये है water body तो ये वाली कंट्री हमेशा क्या चाहेगी कि ये water माना जाए ताकि ये सारा इलाका हमारे अंदर आ जाए और ये country क्या चाहेगी कि ये water माना जाए ताकि ये सारा इलाका हमारे अंदर आ जाए तो ये problem है क्लेर हुआ ये गोलु इसलिए दुखी है क्योंकि आजी के दिन पुल्वामा वाल अटाक हुआ था कोई दिक नियए गोलु अब वो तो हो गया आगे से बैसे अटाइक नहीं होते न अब मनाओ गया है कोई दिखकते हैं आज पुल्वामा रिमेंबरेंस दे हैं आल फ्यू तोड़ेश्ट फोटींद अफेब तुड़ेश्ट पुल्वामा कि अबुलों साँ अर्य पुल्वाम मों इचांवोई ए्ट वुल्वामा राड़ेश्ट ग physicists we hope that such events do not repeat themselves and to a great extent they haven't and that is the success of our security forces of our you know establishment ठीक है जिते लोगों को नहीं पता था आजी के दिन there was a very dastardly attack on CRPF का एक convoy था, CRPF आप लोगो पता होगा Central Reserve Police Force so it was traveling from Jammu Jammu से ये Kashmir जा रहा था तो बीच में फुलवामर में this was blasted तो यहां पर क्या है यहां पर पाकिस्तान कहता है सिंध पाकिस्तान कहता है कि जो हमारा सिंध है वो यहां तक का आएगा इसका बॉर्डर यहां पर है इंडिया कहता है इसका बॉर्डर यहां पर है clear हो गया? तो this is called Banganga और Sir Creek यह water body कौन सी है? इस इस बंगंगा और सरक्रीक, क्लियर हो गया, is this clear, is this clear, बताईए, कोई डावट हो तो बता दीजे, अच्छा, अब एक चीज़ काम करते हैं, कुछ मैं आपको एक प्रिंसिपल समझाएता हूँ, एक प्रिंसिपल बहुत important है, अच्छा इस प्रिंसिपल के साथ-साथ, यह जो इंडिया है और यह जो पाकिस्तान है, इनके बीच में यहाँ पे सर क्रीक है, यहाँ पे सर क्रीक है अब सर क्रीक के, सर क्रीक के बगल में यहाँ पे एक क्रीक है और यहाँ पे बीच क्रीक है, सर क्रीक तो इसन प्रिंद है, यह जो है, यह है कोरी क्रीक जहां लखेगा, बगल में water body है कोरी क्रीक और पाकिस्तान में साइड में water body है, this is called कजार क्रीक और यह जो disputed है, this is your सर क्रीक, सर क्रीक का दूसरा नाम क्या है, यह आप से पूर सकते है दो नेम इस बन गंगा बन गंगा यह क्या है, ऐसी water यह topic news में क्यों आ गया अब दिखा, इस बहूँद में इस लिए है क्योंकि इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया सर क्रीक के पास कुछ कंस्रक्शन कर रहा है इंडिया क्या कर रहा है हम लोग सर क्रीक के पास यहां पे एक बॉर्डर आउट्पोस्ट बना रहे हैं क्या बना रहे हैं बॉर्डर आउट्पोस्ट तो पाकिस्तान इसमें चिल्दा रहा है कि क्यों बना रहे हो क्यों बना रहे हो तो हमारा इलाका है इंडिया ने बोला तुम्हारा नहीं है, तुम्हारे फादर का है, हमारा है, clear हो गया, यहां पर सर क्रीक में, इस जगह पे, हम लोग इन बॉर्डर आउट्पोस्ट बना रहे हैं, तो पाकिसान कहे रहा है, यहां पर मत बना हो, यह disputed इलाका है, यह हमारा है, तो इंडिया न इस टाइब of water body, आप नोट कर लेजिए, यह जो सर क्रीक हो क्या है, जब जोगर फी पढ़ेगे, तो यह प्रिंस्पल लेडीज धी, मुझे क्यों बता रहे हो, मैं क्या करूँ उसका, congratulations, आगे चालने people, एक इंपोर्टेंट इंफॉर्मेशन आप नोट कर लो अगर एक वाटर बॉड़ी है एक वाटर बॉड़ी है और यह मान लो इंडिया है और यह मान लो पाकिस्तान है तो एक वाटर बॉड़ी जो कि है जिसके अंदर पानी है मालो यह रिवर है यह रिवर है जो इधर को फ्लो कर रही है तो अगर किसी भी दो कंट्रीज के बीच में यह दो टैट्रीज के बीच में कुम कुम पागल हो गई हो क्या कौन सा क्वेशन नहीं बता रहा हूं तो यहां पर यह वाटर बॉड़ी है जो कि दो कंट्रीज के बीच में है आज यह न्यूज में क्यूं है पलक कानपूर में तुम्हारे हरता लो रखिए कि असनाई नहीं पढ़ रहा है तुमको एक बार में बोल रहा हूं ना इंडिया वहां पे बॉर्डर आउट्पोस्ट बना रहा है जिसको पाकिस्तान अपोस्ट कर रहा है इंडिया इस में कि एक चीज़ का ध्यान दीजिए अगर दो देश हैं एक पाकिस्तान हो गया और एक इंडिया हो गया इन दोनों देशों में अगर कोई एक वाटर बॉड़ी है और वो वाटर बॉड़ी इनका बॉड़र बना रही है पाकिस्तान और इंडिया का मानलो वाटर बॉड़ी एक बॉर्टर बना रही है, तो इसमें बॉर्टर का पॉइंट क्या होगा? यह वाला पॉइंट होगा, कि यह वाला पॉइंट होगा, कि यहां से बॉर्टर बनेगा, नदी के बीचों बीच से बनेगा, कि साइड से बनेगा, कहां से बनेगा? चलो चाह, इस वाले पॉइंट को ह लेते हैं आपको क्या लगता है इसमें water बनाएगा तो देखो यार यहां पे कोई भी आंसर सही नहीं है कुछ भी हो सकता है अच्छली यहां पर answer A भी हो सकता है, B भी हो सकता है, C भी हो सकता है, D भी हो सकता है अच्छा मालो कोई यह नदी है, इस नदी में मालो कोई भी river है, यह river है आप इस river में यहां पर अंदर गुसे, तो यहां पर थोड़ा गहरा होगा माल लो यहाँ पर 5 मीटर गही है नदी थोड़ा और अंदर जाओगे हो सकता इस पॉइंट पे नदी इस पोइंट पर पहुँंचे ना तो पंचला नदी जो 21 मीटर गही है और इसके बाहर जब इधर जाने लगे तो यहाँ पर पंचला की 12 कि लो माँटर है तो सबसे गहरा पॉइंट को ट्रेस करो सबसे गहरा पॉइंट फिर इधर फिर इधर फिर एसे आ रहा हो फिर ऐसे आ रहा हो तो इन सभी गहरे कर लिए पॉयंटों को आप जब एक लाइन में जोडोगे तो जो जो जा लाइनалाइशल से आएगी यह ओगी इन्टरनाशल बॉडर लिए इन्टरनाशल बॉर्ट नॉत दा मिल्ड पॉयंट ओर अर्ड धियंट पॉइंट इन पॉइंट टॉडब अपॉर य व१िंटर इन दाइट केस दा लाइन और बॉर्डर दा लाइन और वॉर्डर विल बी दा लाइन विच गनेक्ट सबसे गहरा पॉइंट है नदी मालो यहां से शुरू हुई और यहां तक गई तो जहां से बॉर्डर शुरू हुआ पॉइंट पॉइंट फिर राएंट केments यहीं आप लोग का एंट्रणाशल बॉर्डर है सर क्रीक वाला भी पॉइंट क्लियर हो गया सर क्रीक वाला पॉइंट भी क्लियर हो गया सर क्रीक is a water body is a water body आप लोग इसो क्या बोलोगे estuary is an estuary which forms the border which forms the border between इंडिया और पाकिस्तान इंडिया की तरफ से गुजराथ और पाकिस्तान की तरफ से सिंद्ध क्लियर समय आ गया इसको हम लोग बन गंगा भी बोलते हैं इसको हम लोग बन गंगा भी बोलते हैं यह इंडियस रिवर की एहाश्यूरी है इंड़ैस रिवर के माउथ पे हैं इंड़ नहां पर नोट करनी है औल दिस इंफोमिशन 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 और टुबी नोटेट यह बोलो वे जंदिल नी बहुता हमारे पास पूरे जिन्दगी नहीं हुआ हुआ कि नहीं हुआ नियूज में कियो था नेउज इसलिए था नियूज में इसलिए था क्योंकि इंडिया इस में बॉढ़र आउट पोस्ट हीं इंडिया यहां पे बॉर्डर आउटपोस्ट बना रहा है how हो गया okay नेक्सट अगला टापिक जो है मारा देस से यह लिट्टे वाला टापिक तो बंदा है नेदुमरन अब नेदुमरन कौन है अब इसने अनाूस्मेंट किया है इसने इक information दी है ये कि जो लिट्टे का चीफ था जो लिट्टे का चीफ था जिसको लोग लगता है मर गया इसका नाम था वी प्रभाकरन लोगों को लगता है वी प्रभाकरन मर चुका है लेकिन वी प्रभाकरन इस बंदे नेदुमरन ने इस बंदे नेदुमरन ने नेदुमरन ने ये बोला है कि वी प्रभाकरन जो की लिटे का चीफ था लोगों को लगता है ये 2009 में मारा गया लोगों को लगता है ये में 2009 में मारा गया लेकिन ये मारा नहीं गया है ये गलत नहीं ये बात गलत है He is still alive He is not dead, he is alive Clear हुआ? Clear हुआ? नेदुमरन ने बोला है देखो नेदुमरन कौन है इस नोट इंपोर्टेंट नेदुमरन एक तमिल नैशनलिस्ट है जो की पहले लिटे में काम करता था अब इसके डिटेल मन चाहिए आप निउस है लिटे के बारे में यह जानना है और वी प्रभाकरन की बारे में जानना है तो इसका बैग्राउंड मैं आपको देखे आउं पहले बैग्राउंड दूं फिर समझाओ इस निउस को तब आप लोगो यादा समझ में आएगा आप लोगो बैग्राउंड दे अब बैग्राउंड में हमको जाना पड़ेगा यह इशू है पूरा श्रीलंका का इसके लिए हमको जाना पड़ेगा कहां पे श्रीलंका में ठीक यह है इंडिया और यह है आप लोगा श्रीलंका अब श्रीलंका जो कंट्री है आप सबको पता है पहले इट वाज़ ब्रिटि इसका नाम से लॉन कब तक रहा उसका नाम से लॉन कब तक रहा 1972 में 1972 में देखिए ये कंट्री आजाद तो हो गई 1948 में ही 1948 में आजाद हो गया लेकिन 1972 में इसका नाम से लॉन से लॉन से लॉन के क्या कर दिया गया श्री लंका कर दिया इन दियर 1972 अब होता क्या है यह कंट्री का आपने बदल दिया सबकुछ सिस्टम बदल दिया अब 1972 में इसका नाम बदला और 1978 में क्या होता है इस कंट्री का नया इस country का नया constitution आता है जब इस country का constitution आया तो हमारे देश का जब constitution आया आप लोग को याद होगा जब हमारे country का constitution आया तो उसमें क्या लिखा था कि all the Indians are equal लेकिन जब श्रिलंका का constitution आता है 1978 में यहाँ पे प्राब्लम हो गई जब श्रिलंका constitution आता है 1978 में current constitution उसमें प्राब्लम हो गई इसमें क्या किया गया इसमें issue यह बात का आया issue क्या आया अगले बेश पे देखते हैं रेस किया हमने 1948 में independence 1972 में new constitution और 1978 में आपका constitution अब जानते हो constitution में क्या हुआ constitution में यह बोला गया constitution में यह बोला गया कि श्री लंका की जो majority community है कौन सी community है श्री लंका में majority कौन सी community है श्री लंका की majority community को हम बोलते हैं सिन्हाली या सिन्हाला this is called the सिन्हाला community सिन्हाला community को बहुत सारे अधिकार दे दे गए और जो बाकी के communities हैं जिसमें mainly कौन थे तमिल्स जिसमें mainly कौन थे तमिल्स तमिल्स को एक तरीके से second class citizen मना के छोड़ दिया गया तमिल्स कुछ भी right नहीं दिये गए clear तो इससे जो तमिल्स थे तमिल्स बैसिकली शिलंका में शिलंका का यहां journalists बहुत रहते हैं दो तमिल्स को rights दिये गए सिन्हाला लोगों को राइट दे दिये गए तो तमिल लोग काफी गुस्सा हो गए इससे गुस्सा होके क्या हुगा इससे गुस्सा होके क्या हुगा इससे गुस्सा होके इन लोगों ने अपना एक movement शुरू कर दिया और इस movement लिबरेशन टाइगर लिबरेशन टाइगर टाइगर्स किस चीज़ के लिए फॉर तमिल इलाम मतलब होता है कंट्री मतलब 1976 में ही एक ग्रुप बना दिया गया लिट्टे और इन्हों ने ये ग्रुप क्यों बनाया क्योंकि जब कॉंस्टिशूशन बनाया जा रहा था फाइनल कॉंस्टिशूशन फोर्स में 1978 में लेकिन 72 के बाद से बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गए होगी न तो इन्होंने देखा भाई कि सारा जो अधिकार है वो मेजॉर्टी कमिटी को दिया जा रहा है तमिल्स को कुछ मिला ही नहीं है इसलिए इन्होंने अपन अलग से ग्रुप बना लिया इससोल्टी लिपरेशन टाइगर्स फॉर तमिल इललंग अब क्लियर हुक अब क्लियर हो ल्टी के बारे सबको अब हुआ क्या जब यह ग्रूप बन गया ल्टी टी टीकिए लटने के लिए कि इंहो इसे लिए बनाया था क्या करें टा-बिये लिए इनtså के लिए अलग से इललम बना थे या तो लड़ाई होती रही यह लड़ाही जाकर होती है 2009 में जब यह यह कि अउसका जो जैन लीडर था जिसका नाम है वैरू पिळे जिसका नाम था वैम दूपिल रहा फीर प्रभा करन कर लेर प्रभाकरण मरब चुका है और इसका जो ग्रूप है यह विओ ख Thom एक तू एल्टीटी कब बना 1976 में आप लोग नोट कर लो ये सब ये लेटेस्स अब्रेट है ये लेटेस्स अब्रेट है कि अभी भी ये जिन्दा है अभी ये बंदा जिन्दा है यह गया यह बॉडी कब से कब सक चली आपको पता है 1976 से चली लेकिन 2009 में बॉड़ी खतम हो गई क्योंकि मर चुका था इसलिए लेकिन अभी आ गया यह बता रहे हैं कि यह अभी भी जिन्दा है कि कॉंस्टी एफेक्ट में आने से पहले ही लिट्टे बन चुका था अगर आपको श्रीलंका की टाइम लाइन देखनी है तो मैं श्रीलंका की टाइम लाइन आपको दिखा देता हूं नमबर वान सबसे पहले तो श्रिलंका इंडिपेंडेंट होता है 1948 में नमबर टू 1972 में इसका नाम से लॉन से बदलके श्रिलंका कर दिया गया नमबर त्री क्या है 1970 में 1976 में LTTE बन गया और नमबर फोर क्या है 1978 में न्यू कॉंस्टिूशन आ गया अब सिंस न्यू कॉंस्टिूशन ने कुछ खास बेनिफिट्स नहीं दिये सिन्हारा लोगों तमिल्स को तो यहां पर शुरू होगे लडाई और लडाई शुरू होने के बाद कब खतम हुई साल 2009 में जब LTTE वस दिस्ट्रॉइड एंडी प्रभाकरन डाइड ओके इस इस एक लीडर था रितु बोल रही है कॉंस्टिूशन 1978 में बना था राइट तो तभी मिलेंगे ना इनका कॉंस्टिूशन 1978 में एफेक्ट में आया था लेकिन बन तो पिछले चार पांस साल से रहा होगा ना तो उसमें डाला जा रहा है यह तो दिश्टिवांग ने अ देखी लिया होगा इन लोगोंने क्लियर हो गया इस इस क्लियर पीपल इस एव्रीवन क्लियर रितु तुम्हारा कॉशन था वो ओके पॉफेक्ट अगले टॉपिक पर आ जाएं था नेक्स टॉपिक एर इस मौरिशस हाज थांग इंडिया फॉर इट्स सपोर्ट मौरिशस ने इंडिया को थांग किया है इंडिया के सपोर्ट के लिए तो इंडिया में क्या सपोर्ट किया है मौरिशस का इनको क्या थांग किया गया है लिस्ञे है हुआ क्या है मौरिशऑस का wiped dispute है मौरिशऑस का shipment है dispute is the group of islands इस्ञेस कॉल शागोष अरोची पलागो इसाम प्लागोष है और चीलागोष है और शॉप लिगनने मतलब क्या होता है अर्चीलागोष ही शब्यमातलब निदा ही गिर्वन इस शब्द का ही मतलब है. Group of islands तो सारचिकलागो is a group of islands अब इस group of islands में हुआ है? द्यान सुनेगा. हुआ ये है कि जो Sago coffin Đi好不好 है ये dispute चल रहा है. ये dispute चल रहा है. किसा? Mauritius का, किस के साथ? UK के साथ. अब इस dispute में इंडिиз का support किया है? मौरिषिस का support किया है इसलिए इंडिया ने सेंस यहां पर मौरिषिस का support किया है इसलिए मौरिषिस इंडिया को thank कर रहा है thank you बोलना है कि अच्छा किया आपने हमाई किसका आया है मौर्शेस के एक मिनिस्टर है कि इस दी मिनिस्टर औफ फिनांशल सर्विसेज गुड्ग गवर्नेंस इनका नाम क्या है इनका नाम है महें महें कुमार कुमार सिरुत्तुन महें कुमार सिरुत्तुन clear हो गया? The name is महें कुमार सिरुत्तुन तो महें कुमार सिरुत्तुन is the current minister for financial services and good governance for Mauritius इन्होंने इंडिया का support जो मिला है Mauritius को उसके लिए इंडिया को थैंग किया है He has thanked India for support on Shago's Archipelago ये news clear होई, details के आपको समझाओंगा पहले news clear होई की नहीं होई ये बताइए The details will be given to you, first of all tell me whether the news is clear or not News ये है कि Mauritius के financial services के minister और इनके good governance के minister महें कुमार सिरुत्तुन इन्होंने इंडिया को थैंग किया है for India's support to Mauritius on the issue of Shago's Archipelago clear होगया? Is this clear people? Is this clear? अब detail में मुद्दा समझे है, आप लोग detail में इस इशू समझे है क्या देखो इशू ये है, इशू ये है कि Mauritius जो country है Mauritius country सबसे पहली बात तो इसकी capital क्या है? इसी capital है Port-Port-Lewis, पोर्ड-Lewis clear? अब हुआ क्या? ये जो Mauritius country है, ये country पहले आजाद होने के पहले इसको इंडिपेंडेंस तो मिल गई? ये यूके का कॉल नी था, ठीक? अब हुआ क्या, यूके से इसको इंडिपेंडेंस को मिल गई? प्रॉब्लम जानतों कहां पर आये? इनको इंडिपेंडेंस मिल गई, ये पूरा मौरिशस था लेट्ट ने जिये पूरा मॉरिषरस था मॉरिषरसका लोकेशन बताओं आपको यह एंडिया के मैप है इंडिया के निचे श्री present श्रिलंका के नीचे यहाँ पे हमारा लक्षदीप यहाँ पे आपका मालदीफश और यहाँ पर है आपका ěमloris कहां पे लाइक करता है यहां पर है याफ है अनु को तो हुआ मारिशेस मालनों यह सारा पूरा इलाका है तो मॉशिण के नौर्धन पार्ट में नीहां सारे आईएंट्स सब्सकों क्या गडिर अपतव क्या क्या बोलते हैं इनकुत क्या बोलते हैं शाणोी और और समी कौर्ट इंडीपेंडेंस नाइटी इन सिक्टी एट लेकिन जानते हो मूरे मौरीशिर्ट मूं शागो शार्चिपलागो अभी भी UK के चंट्रोल में है अभी भी UK पे कंट्रोल कर रहा है शागो शार्चिपलागो इस्टिल अंडर UK के संट्रोल क्लिर हो गया? समझाया? ओके? तो हुआ क्या? इस मुद्दे को लेके मौरिशेस कहाँ चला गया? इंटनाशनल इज़रा औफ जस्टिस चला गया इस मुद्दे को लेखे कहाँ चला गया इंटनाशनल इंटनाशनल इस चला गया इंटले हो गया реEx j इस डिया आदk Export inventory पीपल कि न क्वारिश कि जने रहन तुम ज रहर ऊठ्ट क्यों लेकिन अब जो इंटराइशनल पैसला है उसको यह लोग नहीं मान रहे हैं जो International Court of Justice का फैसला है जो साल 2019 में आया इसको कौन UK नहीं मान रहा है तो इस पॉइंट पे इंडिया ने किसका सपोर्ट किया इंडिया ने सपोर्ट किया किसका मौरिशस का तो इस बाद को लेके मौरिशस सबसे काफी खुश है मौरिशस अपनी खुशी दिये जाहिर कर रहा है अब यह मुद्दा समझ में आया आप लोग को पूरा मुद्दा मौरिशस एक कंट्री थी जो की पहले आजाद नहीं थी जो की पहले बिटन की कॉल नहीं थी बाद में उसको 1968 में जाके आजादी मिली लेकिन जब उसको 1968 में आजादी मिली तो पूरी तरीके से नहीं मिली मौरिशस का एक हिस्सा जिसको शागो सार्चिपलागो बोलते हैं इस पर अभी भी UK का कंट्रोल था UK का जो कंट्रोल था ये मुद्धा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लेमेटिक मुद्धा था और मौरिशस चाहता था कि हमको वापस मिल जाए तो इसमें केर्स फाइल कर दिया अभिन का नाम भी दोट कर लो यह भी बीच में इंडिया आयुवे थे इनका नाम है प्रविन जगनाद को बलिव char Вас अर Touch Diego Garcia Diego Garcia Diego Garcia is basically USA का naval base UK UK ने अपने पास रोक लिया था UK ने इसको अपने पास रोक लिया था 1968 में आजाद Hoyत्य दिये दी Morrisишь 예աս को लेकिन ये चीज अपने पास रोक लिए UK ने अब इसी में एक आलेंड Diego Garcia फ़या अब इसे को दे दिया कि आप अपने यहां पर military activities carry out करिए कोई जी करते हैं हमारे दोस्त है तो यह island भी बहुत news रहता है अगर यह island news में आएगा किसका naval base है तो USA का naval base है कहां पर है इडिजिन मौरिशस clear clear हुआ कि नहीं हुआ अवदाई है everyone is this clear last year यह news में था last year Diego Garcia was the news okay last topic करते हैं आज का जगो यह topic हम लोग पहले कर चुके हैं तो इसको repeat नहीं कर रहा है कुछ और करने वाले हैं हम लोग क्या करने वाले हैं हम लोग करने वाले हैं supreme code supreme code upholds upholds J&K delimitation J&K delimitation तो आप सबको बता है जमू और कश्मीर जब जमू और कश्मीर की बात करते हैं तो जमू और कश्मीर का जो status था पहले जमू और कश्मीर जो इस state था earlier it used to be a state but after October 2019 2019 it becomes a union territory it becomes a union territory तो सिंस इसका स्टेटस स्टेट से बदल के union territory हो गया तो यहां पर जो एलेक्शन को लेके जो seats हैं एलेक्शन के लिए जो constituencies हैं इनको भी रिवाइस करना था इनको मॉडिफाइ करना पड़ेगा न भाई जब जमू और कश्मीर का पूरा सिस्टम बदल गया है आपने जमू और कश्मीर का जो state था उसमें से स्टेट में से आपने जमू और कश्मीर का और लग्दाग का यूटी निकाल दिया तो पूरा-पूरा सिस्टम बदल गया तो आपको अपने जो नया सिस्टम है हमारा जो नया यह हमारा बना हुआ है जेनके का यूटी इसके वोटिंग के परपस से यहां पर जो seats हैं इंको मॉडिफाइी करना ओगा के लिए हमारन के लिए हैं लिए को म्यूडिफाइी करते हैं करना होगा तो ग्रीफाइी करद आध केस व sixth न्यूटी इस इनliter V y représ नेविटेशन इस मॉडिफिकेशन लीफिकेशन tavalla अर्-व् Elections Elections के लिए जब आप Modify करते हैं Constituencies This is called Delimitation Is this clear? तो अभी हुआ क्या था? JNK का Delimitation करने के लिए Committee बनाए गए थी This was called the Commission मनाए गया था This was called the Ranjana Prakash हालांकि बहुत बार हम लोग इडिस्कस कर चुके हैं देसाई Commission Ranjana Prakash देसाई Commission And this Commission was formed in 2019 For JNK Delimitation Three Member Committee थी इन्होंने JNK का Delimitation कराया अच्छा ये October 2019 मैंसा क्या हुआ था? कि ये State से UT में मतल गया? यहाँ पर आया था Jammu and Kashmir Jammu and Kashmir State Reorganization Act Reorganization इसी के वाएं से ये Change of Status हुआ था Clear हो गया? Is this clear? Is this clear? So the news is Supreme Court has upheld Supreme Court has upheld the validity Supreme Court has upheld the validity of of your this what you call JNK Delimitation and JNK Delimitation को करा गया था under the Ranjana Prakash Desai Committee that was formed in 2019 this Delimitation was required why? Because JNK was converted from a state to a union territory in 2019 through Jammu and Kashmir State Reorganization Act Clear? Clear हो गया? Is this clear? बोलिया? All of you? Okay, perfect आगे चलें इतना clear हो गया तो आगे बढ़ा जाएं इस news में अधिकतर चीज़ें आप लोग को पहले से पता हैं इसलिए मैं उसको repeat नहीं कर रहा हूं बाकी का जो अभी का अपडेट था वो मैंने आपको बता दिया है Clear? कोई प्रॉबलम आ रही हो तो मुझे बता दीजे ओके आगे चलने के पहले मैं आप लोगों के लिए जरूरी अनॉंसमेंट है बता दे रहा हूं इस अपल नहीं है जो नहीं कर सकते हैं जो सब्सक्रिप्शन अमाउंट फॉर प्लस अन इकोनिक प्रोग्रमस अपलो को प्लस और इकोनिक यासस के बारे हैं बता होगा these are subscription-based classes where there is a proper batch which is there for you to study multiple batches are there आप किसी batch में पढ़ सकते हो अपने हिसाब से फिर आपको notes मिलते हैं, quizzes मिलते हैं test होते हैं, mocks मिलते हैं भहुत सारे features हैं, job को मिलते हैं Iconic में mentorship का extra feature मिलता है आप लोग को तो if you want to join the Iconic and Plus program you can join it because currently you are getting first of all 35% discount तो अगर 100 rupees का program है for 6 months तो you are getting it for 65 rupees first of all, secondly आपको इसमें 6 महिने में 2 महिने एक्स्रा मिलने वाला है तो 65 rupees में you will be getting 8 months of subscription so this is the angle here you all can take advantage of it and go for your courses, okay तो I hope यह आपको समझ में आज चुका होगा अभी शुरू करते हैं हम लोग तो आज का अपना लीगल वाला जेटा लीगल वाला जिन्ने शुरू करते हैं लीगल इशूस तो लीगल इशूस हमारा क्या है यह NLU 3PRA को लेकर जो Supreme Court में case है उसको हम लोग करेंगे इसको रिस्स करेंगे ओके तो फटा फटा आप लोग आजबते हो क्लास का लिंक में आप लोगों से शेयर कर दे रहा हूँ इस क्लास में इतना ही है See you all in the next class ओके So I'll share the link Copy Okay people you can